Friends, welcome to my channel NEEMA'S corner और मैं हूं नीमा। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूं L'Oréal Paris के न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट के बारे में, जो कि होने वाला है एक जेल क्रीम। बट उसे मैं बाद में बताऊंगी आपको। पहले मैं आपसे बात करती हूँ Crystal Micro Essence के बारे में। मैंने अभी तक इसकी दो बॉटल्स यूज़ कर ली है। मैंने फर्स्ट टाइम ट्रायल के लिए छोटू वाली बॉटल मंगवाई थी, बट ये प्रोडक्ट मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा कि आज की डेट में ये मेरे skincare का बिल्कुल बेस्ट पार्ट हो चुका है, जिसने मेरे स्किन को बहुत अच्छा कर दिया है। देखिए, मेकअप करके तो हम सब चमक जाते हैं, बट अगर आप बिना मेकअप के भी अच्छे लग रहे हो ना, तब समझ लो कि आप सही skincare कर रहे हो। आज की इस वीडियो में मैं जिस प्रोडक्ट के बारे में आपसे बात करने वाली हूँ वो है Crystal Gel Cream. जी हाँ, ये न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है लॉरियल का। देखिए, इसके बारे में मैं आपसे स्पेशली क्यों बात कर रही हूँ, क्योंकि इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है ना, वो है salicylic acid. अगर आपको salicylic acid के बारे में नहीं पता है तो मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में बता देती हूँ। salicylic acid के अगर मैं आपको फ़ायदे बताऊँ तो ये आपके स्किन की टॉप लेयर को ना एक्सफोलिएट करता है, pores को अनक्लॉग करने में हेल्प करता है, डेड स्किन को करता है रिमूव और पिंपल्स को ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है। क्रीम जाती है आपके स्किन में टेन लेयर डीप। जी हाँ, मतलब अंदर तक नरिशमेंट मिलने वाला है। ये क्रीम जो है ना, ये आपके pores को रिफाइन करती है और मिनिमाइज करने में हेल्प करती है, जिससे आपको मिलती है crystal clear skin, जो कि हम सब चाहते हैं। इसके water based oil free formula के कारण ये मॉइस्चर को लॉक करता है और हाँ, क्योंकि ये ऑयल फ्री फार्मूला से बना हुआ है तो आपकी स्किन बिल्कुल भी ऑयली फील नहीं करती है। क्रीम बेस्ट है कॉम्बिनेशन टू ऑयली स्किन वालों के लिए। अगर मैं आपको बताऊँ, इसने मेरे स्किन को crystal clear तो बनाया ही है, आपकी स्किन को भी ये crystal clear तो बनाएगा ही बनाएगा, साथ के साथ आठ घंटे तक ऑयल को भी कंट्रोल करके रखता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। फिर अब मैं आपको बता देती हूँ कि कैसे मैं इन्हें यूज़ करती हूँ। देखिए क्या है ना, जब भी, भी मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता और मैं हूँ थोड़ी सी आलसी, मुझे नहीं चाहिए कि मुझे घंटों वाला skincare कि दस स्टेप होने चाहिए, बारह स्टेप होने चाहिए, नहीं, मुझे तो चाहिए भाई झटपट वाला skincare. तो दो प्रोडक्ट और मेरा काम ख़त्म। तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, मैं अपने फेस को क्लीन कर लेती हूँ। किसी भी फेस वॉश से आप अपने फेस को क्लीन कर लीजिए। फिर मैं फर्स्ट स्टेप के लिए यूज़ करती हूँ Crystal Micro Essence. कुछ बूंदे, चार से पाँच बूंदे बहुत हैं, अपने हाथ पे ले लीजिए और अपने स्किन पे एब्जॉर्ब होने दीजिए। रगड़ना नहीं है किसी भी प्रोडक्ट को आपने, बस हल्के हाथों से अपने पुश करना है और ये आपकी स्किन के अंदर चला जाएगा और अंदर से आपको मिलेगी crystal clear skin. जी हाँ, सेकंड स्टेप के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Crystal Gel Cream. मटर के दाने जितना आपने प्रोडक्ट लेना है, कुछ ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लेना है। थोड़ा थोड़ा सा अपने फेस पे लगा लीजिए और हल्के हाथों से मसाज कीजिए, रगड़िएगा नहीं, हल्के हाथों से मसाज कीजिए। जब ये प्रोडक्ट एब्जॉर्ब हो जाएगा आपकी स्किन में, उसके बाद आप बाहर जा सकते हो। चाहे तो सिर्फ इस जेल क्रीम को भी यूज़ कर सकते हो, बट मेरा पर्सनल फेवरेट है ये Crystal Micro Essence, तो मैं तो इसे ज़रूर यूज़ करती हूँ। हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो क्रीम है ये है क्लिनिकली और डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्रीम अवेलेबल है दो साइजेस में, एक है 15 ml जो कि आपको मिलती है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ की और दूसरी है 50 ml जो कि पड़ती है सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ की। मैं दोनों के ही लिंक आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस क्रीम में किसी भी तरीके के पैराबेंस नहीं है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है ये। और ये जो वीडियो मैं शूट कर रही हूँ अपने इन्हीं दो प्रोडक्ट्स के skincare के बात कर रही हूँ और आप देख सकते हो मेरी स्किन कितनी कितनी प्यारी लग रही है। मतलब मुझे पता है कि मेकअप करने के बाद हम सब अपनी ग्लोई स्किन पा सकते हैं, बट कितना अच्छा होना कि बिना मेकअप के हम चमकें। तो आप भी इन्हें ट्राई कर सकते हो। फिर ये था आज का वीडियो, आई होप आपको पसंद आया है। तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएंगे। और अगर आप भी चाहते हैं crystal clear skin तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। लिंक मैंने इनका दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you, thanks for watching, bye.